नमस्कार दोस्तों, छः रुपया सत्रह पैसा का ये जो शेयर देख रहे हैं, छः रुपया सत्रह पैसा का जो ये शेयर देख रहे हैं, ये एक टाइम में नौ सौ चालीस रुपये का जो ये नौ सौ तैंतालीस पॉइंट एट फाइव देख रहे हैं। इक्कीस दिसंबर 2013 को लगभग नौ साल के बाद ये दिसंबर 20 दिसंबर को नौ साल हो जाएगा इस शेयर का। उस समय इसकी प्राइस थी लगभग नौ सौ पैंतालीस रुपये के आसपास। नौ सौ पैंतालीस रुपये का शेयर ये छः रुपया छः रुपया सत्रह पैसा का आज के डेट में आया है। तो इस पर हमारी नज़र ज़रूर रहेगी। इसके पहले ये बता दें कि ये फ्राइडे को जो ओपन हुआ था छः रुपया सत्रह पैसा ओपन हुआ था, हाई छः रुपया सत्रह पैसा, लो सत्रह पैसा, ना इसमें कुछ खरीद बिक्री कुछ भी नहीं हुआ। और इसका कारण क्या है वो हम आपको बता दें पहले। चलिए उसके पहले ये बता दें कौन सा स्टॉक है, कौन सा शेयर है। तो यह है Nicki_globle_finance और इसका कोड है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में five three one two seven two. अगर हम बात करेंगे पाँच साल की बात करेंगे इस शेयर के बारे में तो ये इक्यावन परसेंट नीचे आया है। पाँच साल पहले इस शेयर का प्राइस जो था बारह रुपया के आसपास था, लेकिन अभी ये छः रुपया सत्रह पैसा के आसपास है। इसको ज़रूर हमारे रडार पर रखना चाहिए। Nicki_globle_finance का जो ये शेयर है अपर सर्किट लगाया था थर्सडे को, उसके बाद इसकी बिक्री नहीं हुई थी। Nicki_globle_finance limited Bombay stock exchange में five three one two seven two जो कोड है इसका, अगर हम बात करें छः महीना पहले की तो चौंतीस परसेंट नीचे आया है। तीन रुपया पच्चीस पैसे की गिरावट के बाद ये एक लेवल आया था चार रुपया के आसपास गया, उसके बाद ये ऊपर जाना शुरू हुआ था। अभी वक्त है इसको पकड़ने का। और इसमें अगर हम बात करें एक महीना के, तो एक महीना से ये शेयर लगातार ऊपर की तरफ जा रहा है और हो सकता है कि अभी नीचे भी थोड़ा जाएगा लेकिन फिर ऊपर जाएगा। तो ये हम बात करेंगे कि पाँच रुपये पचास पैसा के आसपास आता है तो ज़रूर इसको ख़रीदारी करना चाहिए। और उसके पहले वेट एंड वॉच की स्थिति बनी रहती है। लेकिन एक ही बात है इसमें कि अब इसका सितारा चमकने वाला है, ये हम आपको बता देते हैं। पंद्रह परसेंट से ज़्यादा का प्रॉफिट दिया ये एक महीने में।
अब आइए दोस्तों NASDAQ global stock market update हम आपको कर दें, उसके बाद बताते हैं कि सोमवार को एक स्टॉक जो आपको सोमवार को ज़रूर उसको रडार पे रखना है, चाहे intraday करने वाले हो या फ्यूचर में बाई करने वाले हो या इंट या ऑप्शन के में कॉल बाई करने वाले हो, पुट में कॉल बाई करने वाले हो। NASDAQ की बात करेंगे तो ग्लोबल स्टॉक मार्केट में जो अमेरिकी स्टॉक मार्केट है उसके ग्यारह हज़ार तीन सौ तेईस डॉलर से ज़्यादा में बंद हुआ, दो सौ नौ डॉलर मतलब बढ़िया। दुनिया के बाज़ार जो है फ्राइडे को बहुत बढ़िया रहा और इसके कारण यह है कि डाउ जोन्स जो है यूरोपीय stock market Dow Jones Industrial State index thirty three thousand seven hundred forty four point eight six और ये बत्तीस डॉलर एक बार तो खुलते मार्केट खुलते ही नीचे गया, लेकिन वो खुलने के बाद बहुत भारी गिरावट के साथ खुला। उसके बाद फिर आकर वी शेप, वी शेप, ये वी शेप देख रहे हैं ना, V V shape, V shape बनाया और उसके बाद ये आकर बत्तीस डॉलर की हरियाली पे जाकर बंद हुआ। वहीं Nifty_50 की, niftyBank की, Nifty_50 की बात कर लें तो Nifty_50 में अठारह हज़ार तीन सौ पचास रुपया जो हम आपको मंगलवार को, पिछले मंगलवार को ही मैंने बोला था कि Nifty_50 अठारह हज़ार तीन सौ से अठारह हज़ार चार सौ पचास, तो ये अपना स्थिति बनाया हुआ है, बढ़िया स्थिति में है, कोई इसमें डर भाई नहीं है, लेकिन थोड़ी बहुत तो गिरावट आती रहती है। दूसरी बात देखिए, बयालीस हज़ार से ज़्यादा, बयालीस हज़ार से ज़्यादा, जबकि हमारा टारगेट था दोस्तों पैंतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार की जो पार करने के बाद ये फिर आपको फिर पीछे मुड़ के niftyBank और niftyBank की जो हरियाली जो देखने को मिलेगी, ये तो हमने आपको एक सप्ताह पहले ही बता दिया था कि अब niftyBank की स्थिति ज़बरदस्त, इसलिए कि पीएसयू बैंक जो है, जो केनरा बैंक है, इंडियन बैंक है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, पंजाब नेशनल बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है, सभी के सभी बैंकों के साथ प्राइवेट बैंक भी ज़बरदस्त साथ दे रहे हैं niftyBank का और Nifty_50 का। और इसमें है इंडसलैंड, इंडस इन बैंक और आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक के साथ साथ जो Pennystocks येस बैंक है उसकी भी रफ्तार देखने को मिल रही है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं सोमवार को क्या होता है। उसके पहले और इसके बाद आपको जो वीडियो आएगा वो आएगा predictions of Nifty fifty and niftyBank on Monday fourteen November two thousand twenty two. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Happy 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 Saturday to all of you. Bye M B A V K Singh.